Hello friends, welcome to our channel Jharkhand Pariksha. Students, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग आठ और नौ जुलाई के करंट अफेयर्स को स्टडी करने वाले हैं और अंत में मैं आपसे दो क्विज क्वेश्चंस भी पूछने जा रहा हूं, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। पहला क्विज क्वेश्चन तो आपका jharkhand current affairs से ही रिलेटेड होगा और दूसरा क्विज क्वेश्चन आपका झारखंड जीएस से रिलेटेड होगा। आंसर जरूर करें, इससे आपका रेगुलर बेसिस पर रिवीजन होते रहेगा। चलिए पहले क्वेश्चन में आइए। पहला क्वेश्चन है, सुषमा कुमारी का संबंध किस खेल से है? देखिए दो नाम आपको याद रखना है, ये तो एक सुषमा कुमारी हो गई और दूसरा नाम है आपका सुमति कुमारी, दोनों में अलग अलग है। एक्चुअली में सुषमा कुमारी का संबंध आपका हॉकी से है और सुमति कुमारी का संबंध आपका फुटबॉल से है। इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होंगे। अब इनका नाम अभी क्यों आया, इनको इस पर भी चर्चा कर लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, सुमति सुषमा कुमारी, ब्यूटी डुंगडुंग और संगीत संगीता कुमारी का चयन बेंगलुरु में चल रहे भारतीय जूनियर महिला हॉकी टीम के विशेष कैंप के लिए हुआ है। और जब मैंने आप इन दोनों के बारे में तो आपको पहले से मैंने बताया हुआ था, ये एक नाम एडिशनल है, तो आपको ये तीनों नाम पता होना चाहिए। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा सीधे कि ब्यूटी डुंगडुंग का संबंध किस खेल से है, क्योंकि इन्होंने जो आपका चिली में जो भारतीय जूनियर हॉकी टीम का जब रिप्रेजेंटेशन हुआ था, चिली में वर्ल्ड कप चल रहा था, उस समय ये दोनों भी शामिल थे। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपका ये तीनों ही जो है वो आपका सिमडेगा जिले के करांगुड़ी गांव की रहने वाली हैं। और करांगुड़ी गांव के बारे में मैंने आपको जब एस्ट्रोटर्फ जब लगाया जा रहा था आपका सिमडेगा में, जिस समय अर्जुन मुंडा ने इसकी घोषणा की थी, उस समय मैंने आपको बताया था इसे आपका हॉकी का नर्सरी भी कहा जाता है इस गांव को। अब इस गांव को इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ से बहुत सारे हॉकी के खिलाड़ी निकले हैं जिन्होंने देश में आपका जो हॉकी में रिप्रेजेंट किया है भारत को और झारखंड को। तो ये गांव काफ़ी इंपॉर्टेंट। देखिए हॉकी का नर्सरी जिला अगर पूछ लेगा तो वो अलग हो जाएगा, मैं यहाँ पर गांव का बात कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं आगे। सेकंड क्वेश्चन है, उन्नयन दो हज़ार इक्कीस प्रतियोगिता में बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के छात्राओं ने कौन सा स्थान हासिल किया है? देखिए क्वेश्चन को समझने की कोशिश करेंगे। ये जो है आपका एग्रीकल्चर रिलेटेड प्रतियोगिता होती है और हर साल होता है। ये मैंने पिछले बार भी आपको उन्नयन दो हज़ार बीस के बारे में पढ़ाया हुआ है। तो इसमें जो है फर्स्ट और second position respectively Birsa agricultural university के स्टूडेंट्स ने हासिल किया है। अब हम लोग इसे थोड़ा पॉइंट वाइज समझ लेते हैं कि आखिर ये कंपटीशन क्या कहता है। फर्स्ट पॉइंट है, राष्ट्रीय कृषि विस्तार प्रबंधन संस्थान, जिसे हम लोग शॉर्ट में मैनेज कहते हैं, हैदराबाद की ओर से आधिकारिक तौर पर हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी नेशनल बी फेस्ट की उन्नयन प्रतियोगिता के तहत एस्पियोनो ब्रांड मार्केटिंग इवेंट का आयोजन किया गया था। इस प्रतियोगिता में देश के नवोदित कृषि स्नातकों की सोच तक सोच तक पहुंचने, उपयुक्त कृषि प्रबंध प्रबंधकों की खोज व उन्हें प्रेरित करने का प्रयास किया जाता है। थर्ड पॉइंट है, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की छात्राओं ने राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित उन्नयन दो हज़ार बीस प्रतियोगिता में फर्स्ट और सेकंड पोजीशन रिस्पेक्टिवली हासिल किया है। इस प्रतियोगिता में बी ए यू के कृषि संकाय के रांची एग्रीकल्चर कॉलेज की छात्रा कुमारी अमीषा और सोरेन सोरेन टोपो, टोपो होगा, इन दोनों ने प्रथम हासिल किया प्रथम स्थान हासिल किया है। और इसी इवेंट में आपका एग्रीकल्चर कॉलेज गढ़वा की छात्रा दीपशिखा व निशु रुंडा ने इनकी टीम ने दूसरा स्थान हासिल किया है। चलिए थर्ड क्वेश्चन में आइए और ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये जो है ये आपका योजना बेस्ड क्वेश्चन है। ये जब आपका कैबिनेट मीटिंग हुआ था छह जुलाई को, उसमें दो इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए गए हैं। कैबिनेट मीटिंग छह जुलाई का पहला तो आपका हो गया कि इंडस्ट्रियल पॉलिसी को अप्रूव कर दिया गया है। तो जो मैं क्वेश्चन नंबर फाइव बताऊंगा ना, उसमें मैं आपको three most important industrial policy जो एग्जाम में पूछा जा सकता है तो उन पर थोड़ा सा ब्रीफिंग दूंगा, जिसमें आपको कितना करोड़ का निवेश पर कितना सब्सिडी देने का है, इन सभी पर मैंने अच्छे से वो नोट्स बनाया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर डिस्कशन कर लेंगे। और इसी छह जुलाई को आपको जो है गुरु शिष्य परंपरा योजना की भी शुरुआत की गई है। अब ये पर, परंपरा क्या है, मतलब ये योजना क्या है और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी है और इसमें क्या क्या प्रोविजंस हैं, तो तीन फैक्ट्स पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। क्वेश्चन है आपका, झारखंड में शुरू किए गए गुरु शिष्य परंपरा योजना का क्या उद्देश्य है। देखिए, पारित होना और राज्य में लागू होना दो अलग अलग कॉन्सेप्ट होता है। तो अभी क्या है, इसे पारित कर दिया गया है आपका कैबिनेट के द्वारा। अब ये जब कभी किसी फर्स्ट, जैसे आपका हम लोग पढ़ते हैं ना आपका झारखंड कृषि ऋण माफी योजना, तो उसको पारित करने का डेट अलग है, लेकिन झारखंड में उसके लागू होने का डेट अलग है। ये सब मैंने आपको पढ़ाया हुआ। इसी प्रकार इसका है पारित होने का डेट छह जुलाई है। और अगर कुछ स्पेशल इवेंट जैसे जो फर्स्ट जो इनके तहत जिनका चयन किया जाएगा, तब वहाँ से आप मान लीजिएगा कि ये आपका स्टेट में फंक्शनल है, तो ये अलग अलग डेटा हो जाएगा। तो इस योजना का उद्देश्य है आपका राज्य की विलुप्त होती लोक कलाएं को बचाना, परंपराओं का संरक्षण करना और परंपराओं का विकास करना, यानी उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अब थोड़ा सा पॉइंट वाइज समझ लेते हैं। गुरु शिष्य परंपरा योजना के अंतर्गत प्रशिक्षण नियम दो हज़ार इक्कीस के गठन को छह जुलाई को कैबिनेट के द्वारा मंजूरी प्रदान की गई है। राज्य के विलुप्त होते लोक कलाएं परंपराओं के संरक्षण एवं विकास के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। इसके लिए प्रशिक्षण नियम बनाए गए हैं। अब क्या है उसे समझिए। इसके अंतर्गत एक एक वित्तीय वर्ष में यानी एक पर्टिकुलर एफ वाई या फाइनेंशियल ईयर में दो विध, दो विधाओं का चयन किया जाएगा।
विज्ञापन के माध्यम से गुरु और प्रशिक्षुओं का चयन होगा। गुरु को बारह हज़ार रुपये प्रति माह और उनके सहयोगी को सात हज़ार रुपये प्रति माह वेतन मिलेगा। यहाँ से आप इसे ध्यान से सुनिएगा, तो तीन चार बुलेट अपकमिंग है उसे भी। गुरु को कितना है? बारह हज़ार रुपये और उनके सहयोगी को सात हज़ार रुपये पर मंथ है। ये ईयरली नहीं है। अधिकतम दस प्रशिक्षु रखे जाएंगे जिनके आवास और भोजन पर प्रति माह तीन हज़ार रुपये खर्च किए जाएंगे। सारा अमाउंट ध्यान से देखिएगा, नहीं तो आप मिक्सअप कर देंगे, क्योंकि सारा अमाउंट आसपास ही है। जैसे बारह हज़ार गुरु का, जो उनके हेल्पर होंगे उन्हें सात हज़ार, और जो शिष्य जो जहाँ पर रखे जाएंगे मैक्सिमम कितना है, दस प्रशिक्षु का है, और उनके जो रहन रहने के जो सुविधा होगी, खाना पीना होगा, वो सब के लिए तीन हज़ार रुपये खर्च किए जाएंगे। एक इकाई को चार वाद्य यंत्र दिए जाएंगे। एक लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। प्रशिक्षण अवधि दो वर्ष की होगी और इस पर आवृत्ति व्यय आपका ग्यारह दशमलव आठ आठ लाख रुपए तक हो सकेगा। चयन की प्रक्रिया समिति और विज्ञापन के माध्यम से की जाएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना है और इससे ज़्यादा आपको इससे पूछेगा भी नहीं, अमाउंट ही पूछ सकता है और एम पूछ सकता है ज़्यादा से ज़्यादा। तो उम्मीद करते हैं ये योजना आप समझ गए होंगे अच्छे से। आइए फोर्थ क्वेश्चन में आइए। झारखंड से किनका चयन राष्ट्रीय आई सी टी शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार अठारह और उन्नीस के लिए किया गया है? देखिए ये तो अक्सर दिया जाता है आपका हर साल, लेकिन देखिए दो हज़ार अठारह का जो अवार्ड है वो आपको उन्नीस में दिया जाना था, लेकिन उन्नीस में नाम अनाउंस हो चुका था, लेकिन क्या हुआ आपका कोरोना का कारण, जो कोरोना काल आ गया था ना, तो ये लॉकडाउन वाला पीरियड शुरू हो गया था, तो ये अवार्ड नहीं दिया गया। अब उन्नीस अब जो क्या है आपका, जब उन्नीस का अवार्ड था वो आपका बीस में दिया जाना है, तो अभी क्या है साइमल्टेनियसली दोनों अवार्ड्स को दिया जाएगा, अट्ठारह और उन्नीस का, और ये आपका इसमें एन सी ई आर टी की इन्वॉल्वमेंट है, इसलिए मैं ये अवार्ड को इसमें आपको पढ़ा रहा हूँ। अब यह अवार्ड क्यों दिया गया इस पर भी चर्चा करेंगे, उससे पहले इसका आंसर सुन लीजिए। आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए, ये टाइपो हो गया है, निरुपमा होंगी यहाँ पे, निरुपमा कुमारी, और option number B Shweta Verma, तो इसका करेक्ट आंसर, सॉरी शर्मा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। अब थोड़ा सा हम लोग पॉइंट वाइज समझ लेते हैं। ये इनकी रेस्पेक्टिव फोटोज़ हो गई। ये एक्चुअली मैंने पे, पेपर से स्नैप किया है, स्नैप नहीं कहेंगे, मैंने यहाँ से इसे क्लिक किया है, इसलिए ये थोड़ा क्लियर नहीं आ रहा होगा। अब पॉइंट वाइज समझ लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, राष्ट्रीय आई सी टी शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार अठारह और उन्नीस के लिए झारखंड की दो शिक्षिकाओं का चयन किया गया है। चास स्थित Ramrudra plus two high school की हिंदी शिक्षिका निरुपमा कुमारी को कोरोना काल में छात्रों को ऑनलाइन शिक्षा देने के लिए नेशनल आई सी टी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। थर्ड पॉइंट है, देवघर के सदर प्रखंड स्थित मध्य विद्यालय विवेकानंद की शिक्षिका श्वेता वर्मा का भी चयन किया गया है। छात्र छात्राओं को ऑनलाइन शिक्षा देने में सूचना प्रौद्योगिकी के प्रयोग को लेकर इनका चयन national Jharkhand national I C T award के लिए किया गया था।
वर्ष दो हज़ार उन्नीस में निरुपमा कुमारी का चयन राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए झारखंड की ओर से राज्य स्तर पर किया गया था। तो अठारह में किना किन्हें मिला है आप बखूबी गेस कर सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में आइए और ये इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन में मार्क करेंगे और जो तीन जो जो क्या बोलेंगे संशोधन है वो जो मैं कराऊंगा अभी सिखाऊंगा वो उसे आप अच्छे से समझिएगा और याद रखिएगा। हो सकता है ये प्री में ना पूछे क्योंकि ये आपका जुलाई में से पारित किया गया है, क्योंकि ये झारखंड जब तक ये गैजेट में नहीं आता है एग्जाम्स में क्वेश्चन फ्रेम नहीं हो सकता है इससे, लेकिन मेंस में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, इसलिए मैं इसे पढ़ा रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन क्या है, झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति दो हज़ार इक्कीस झारखंड में कब से लागू है? अगर लागू है पूछ रहा है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से ये लागू है। लेकिन इसमें क्या है, फिर से संशोधन किया गया था, जो संशोधन था वो भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, एक सेपरेट वीडियो भी डाला हुआ है उस पर। लेकिन संशोधन होने के बाद इसे कैबिनेट के पास फिर से पेश किया गया और छः जुलाई को इसमें फाइनल मुहर लगी है। तो प्रोविजंस के साथ पारित करने का डेट अलग है और झारखंड में लागू होने का डेट अलग है, जिसकी समय सीमा है आपके पाँच साल के लिए। तो इन सभी पॉइंट्स पर हम लोग चर्चा करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है आपका, झारखंड में छह जुलाई को पाँच लाख लोगों को रोजगार और एक लाख करोड़ के निवेश का लक्ष्य रखकर झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति दो हज़ार इक्कीस को मंजूरी दी गई है। अब ये कितना हो पाएगा ये तो वक्त ही बताएगा। अभी के लिए तो मेरे हिसाब से ये एक व्यंग्य ही है, क्योंकि इस सत्ता में आने से पहले सोरेन सरकार ने बहुत सारे वादे किए थे, लेकिन अभी तक कितना ही पूरा हो पाया है। चलिए ये तो ये आप नोट कर सकते हैं क्योंकि ये आपका इंडस्ट्रियल पॉलिसी से जुड़ा हुआ है कि एक करोड़ का निवेश, हाँ ये पॉसिबल है। अगर मोमेंटम झारखंड आपका सही से सक्सेसफुल हुआ रहता तो ये अब तक आपका सक्सेसफुल हो गया रहता, ये एम जो है टारगेट है वो अचीव कर लिया रहता। लेकिन आपको पता होगा मोमेंटम झारखंड में कितना घोटाला हुआ है। चलिए, यह नीति आपका एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से पाँच वर्षों के लिए लागू होगी। नई नीति में पांच सेक्टर्स जो इंपॉर्टेंट है उसे ध्यान देंगे: textile and apparels, automobiles, auto components and electric vehicles, agro food processing and meat processing industry, pharmaceuticals और electronic system design and manufacturing पर सर्वाधिक फोकस किया गया है। अभी जो आप करंट में पढ़ रहे हैं, आपने चाहे जो भी पुस्तक पढ़ा हो, आपने मनीष रंजन पढ़ा होगा, उड़ान पढ़ा होगा, पिलुथोड़ा पढ़ा होगा, लूसेंट पढ़ा होगा, तो उसमें क्या है आपका ये सब सोलह के आसपास का नीति है और ये सब अलग अलग है। एक्चुअली में एक पी आई बी का आया हुआ था, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का, तो सारे के सारे बुक्स में सेम टू सेम कॉपी किया गया है। आप चाहे हिंदी से पढ़ें या इंग्लिश से पढ़ें, लेकिन अभी क्या है इन सभी को कंबाइन कर कर आपका दो हज़ार इक्कीस में एक में ही संकलित किया हुआ है। जब आपको ये झारखंड गैजेट में आएगा उससे भी मैं आपको डिटेल में पढ़ा लूँगा, लेकिन विश्वास करिए इससे ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं हो सकता। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट से आपको याद रखना होता है।
चलिए सेकंड पॉइंट में आइए। इसके तहत अब झारखंड में उद्योग लगाने पर पूंजी निवेश पर पच्चीस प्रतिशत तक सब्सिडी रहेगी। एक एक पॉइंट को सुनेंगे ध्यान से, कितना है पच्चीस फीसदी तक। उसके बाद है, हालांकि इससे अधिकतम राशि पच्चीस करोड़ होगी। एस सी एस टी और महिला उद्यमियों को पाँच प्रतिशत अतिरिक्त अनुदान मिलेगा। चलिए यहाँ से तीन इंपॉर्टेंट है। दो यूनिट लगाने पर आपका पाँच प्रतिशत अतिरिक्त अनुदान है। राज्य के किसी भी जिले में पहली दो यूनिट स्टैब्लिश करने पर राज्य सरकार निवेशकों को पाँच प्रतिशत अतिरिक्त पूंजीगत अनुदान देगी। उम्मीद करते हैं ये सब आप टर्मिनोलॉजी से फैमिलियर होंगे। प्लांट और मशीनरी पर होने वाले निवेश की तीस प्रतिशत राशि राज्य सरकार भुगतान करेगी। नई औद्योगिक नीति के लागू होने के दो साल के भीतर उद्योग लगाने वालों को दस प्रतिशत अतिरिक्त अनुदान मिलेगा। ध्यान से रखेंगे कि किस पर कितना अनुदान मिल रहा है, सब्सिडी मिल रहा है। ये सब एग्जाम में काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में आपको ऑप्शन इस टाइप से फ्रेम कर देगा। तो अगर आप थोड़ा सा भी अगर मिक्सअप किए होंगे सेक्टर्स को तो आप कोई ना कोई गलत टिक कर सकते हैं। अब आइए लघु उद्योगों की स्टेट जी एस टी की हंड्रेड परसेंट प्रोत्साहन राशि। लघु उद्योगों में स्टेट जी एस टी पर होने वाले भुगतान की सौ प्रतिशत प्रोत्साहन राशि पाँच साल तक दी जाएगी। लघु उद्योग, बड़े उद्योग और मेगा प्रोजेक्ट श्रेणी के उद्योगों में महिला, दलित और आदिवासी उद्योगपतियों को अतिरिक्त पाँच प्रतिशत अनुदान राशि का भुगतान राज्य सरकार करेगी। इन श्रेणी के उद्योगपतियों को कुल थर्टी परसेंट अनुदान मिलेगा। तो ये देख रहे होंगे कॉमन चल रहा है। और ये मैंने आपको प्रोविजंस में बताया हुआ था, संशोधन वाले में, अमेंडमेंट्स में। मेडिकल व शिक्षण संस्थानों को पच्चीस करोड़ का अनुदान दिया जाएगा, लेकिन कब दिया जाएगा? एक बार जब ये फंक्शनल हो जाएगा उसके बाद, शुरुआत में नहीं देने का है। डिस्टिलरी प्लांट लगाने पर भी अनुदान दिया जाएगा। कुल पूंजी निवेश की एक चौथाई राशि या अधिकतम पच्चीस करोड़ रुपए पाँच साल में सब्सिडी के रूप में दिए जाएंगे दिए जाएंगे। चलिए अब प्रीवियस क्विज क्वेश्चन को डिस्कशन कर लेते हैं। पुस्तक कल्पना टॉकीज के लेखक का क्या नाम है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Umesh Prasad साहब। अब जो ये, क्योंकि ये मंच इंपॉर्टेंट है आपका, जयशंकर प्रसाद की जयंती पर इसे जो है आपका लॉन्च किया गया। अब क्या क्या है ध्यान से सुनिए। हिंदी साहित्य के लिए नीरज नीर और नरेश अग्रवाल को संयुक्त रूप से सम्मानित किया गया है। खोरठा जो कि आपकी क्षेत्रीय भाषा है, इसके लिए डॉक्टर आनंद किशोर दांगी और कला संस्कृति के लिए गोविंद शरण लोहरा जी को जयशंकर प्रसाद स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बुलेट है। आपसे पुस्तक नहीं पूछ के सिर्फ यही पूछ लेगा कि जयशंकर प्रसाद स्मृति पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से किन्हें सम्मानित किया गया है। लैंग्वेज देकर पूछेगा, ऐसे आपको नहीं पूछने जा रहा है। खोरठा पूछ लेगा, कला संस्कृति पूछ लेगा, हिंदी साहित्य पूछ लेगा, कुछ भी पूछ सकता है।
चलिए, मंच की ओर से प्रतिवर्ष दिए जाने वाला विशिष्ट सम्मान नवोदित युवा कहानीकार डॉक्टर मृत्युंजय कोहरी को दिया गया है और उन्हीं पर यह पुस्तक का विमोचन लोकार्पण किया गया था। अब आइए ये जी एस वाला क्वेश्चन, सिंह बोंगा किस जनजाति के प्रमुख देवता है? बहुत लोग सिर्फ मुंडा के साथ जा रहे थे, लेकिन आप करेक्ट कर लेंगे, ए और बी दोनों इसका सही आंसर होगा। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, एक फरवरी को पेश किए गए केंद्रीय बजट के अनुसार झारखंड के कितने जिलों में मिशन पोषण टू पॉइंट ओ की शुरुआत की जाएगी? एक हिंट देते हैं, हिंट तो यहाँ दिया ही हुआ है, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट। चलिए सही आंसर करना है, चौबीस, उन्नीस, चौदह या इक्कीस। आज के ये जी एस वाला क्वेश्चन में आइए, अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के समय छोटा नागपुर का कमिश्नर कौन था? विल्किंसन, सिम्पसन, स्टोक्स या फिर डाल्टन? अपना आंसर कमेंट करें। मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो लेक्चर में। Thanks for watching this video.